अब आपको बताया था कि हम लोग mathematical statistics से स्टार्ट करने से पहले हम लोग basic fundamentals पर study करेंगे तो जो आगे के आने वाले जो 4-5 लेक्चर है अब आपके वो basic fundamentals के लिए होंगे तो बड़ा interest आने वाला है आपको इसमें तो हम लोग start करते हैं तो मैं यहापर अपने इस basic fundamentals में सबसे पहले जो मैं start कर रहा हूँ यहापर chapter वो है यहापर measure of central tendency याने कि Kendriya परवर्ती के माप Kendriya परवर्ती के माप देखिए statistics के अंदर आप लोगों को data का एक group मिलता है जिसे हम लोग बंटन केते हैं तो data का एक group मिलता है data का जो group आपको मिलता है इस पूरे group को represent करने के लिए हमारे group को represent करने के लिए एक संख्या के आउशकता होती है जो यह number है वो इस पूरे group को represent करता है इसलिए इस number को इस संख्या को हम लोग इस group का representative केते हैं जो generally हमें center को देखने को मिलता है जो data का group का जो center है वो अपने इस group को represent करता है इसलिए generally जो center होते हैं वो representative होते हैं हमें हमें पूरे group पर study करनी है तो आप उसके center पर study कर लिजिए क्योंकि पूरे group की जो प्रवर्ती होती है जो उसका जो nature है वो generally वो nature center से represent होता है जैसे आप लोग देख सकते हो कि एक class है और इस class के अंदर काफे सारे लड़कियों लड़किया हैं उनकी age है हमारे पास तो हर बच्चे लड़किया लड़की की जो age है वो generally किसी की 15 years, किसी की 16 years, किसी की 17 years, किसी की 14 years तो कुछ students ऐसे होते हैं जिनकी 15 16, 17, 18 अलग-अलग different different उनकी age होती है जब हम लोग इस पूरी class की एक age की बात करते हैं कि इस पूरे class का average कितना है age का तो वो उसका center होता है तो उसका center जो है वो उस पूरे group को represent करता है इसलिए हम उसको generally group को काम में लेने के लिए एक संख्या की हमें आउशक्ता होती है statistics के अंदर तो वो उसके लिए हमें center लिया जाता है तो center representative होता है और इस group के अंदर हम लोग ये भी कह सकते हैं कि जो center होता है वो उस पूरे group के अंदर जो data होते हैं उनके जो nature होते वो उनके similar nature को represent करता है जैसा nature चल रहा है उसको represent करता है जैसे कि अगर मालो age है age अगर आई है 15.5 तो हम लोग यह अंदाजा लगा सकते हैं कि 15.5 के करीबन ही यहाँ पर सारे बच्चे बैठे वे हैं जिनकी age 15.5 है तो इसे थोड़ा जादा या थोड़ा कम पर लेकिन सभी को represent किया जा सकता है 15.5 से तो हमें यहाँ पर जो यह center है इसका काफी रोल होता है एक group को represent करने के लिए हमें center के आउशकता पड़ती है जो यह center है यहाँ यहाँ पर दो तरीके से निकाला जाता है एक तो arithmetic mean एक हमारे पास होता है यहाँ पर हम mathematically जो mean है उससे इसको find करते है और दूसरा तरीका होता है position से हम position से भी हम लोग अपने इस center को पता करते है mathematically जो mean होते हैं या mathematically जो हम लोग average निकालते हैं जो center निकालते हैं जो mathematical help से हम लोग निकालते हैं उसमें हमारी मदद करते हैं arithmetic mean, geometric mean और harmonic mean यानि कि समानतर माध्या, गुणतर माध्या और हरात्मक माध्या जिनने हम लोग AM, GM और HM केते हैं तो हम जब mathematical mean जब हम लोग find कर रहे होते हैं तो महाँ AM, GM, HM की help से हम लोग find कर रहे होते हैं कई बार हम लोग center निकालने के लिए position position की भी हम लोग help लेते हैं position से related हमारे पास दो मान होते हैं जैसे एक तो median और एक mode median और mode ये positions के द्वारा निकाले के center होते हैं आप लोग अच्छे से देख सकते हो कि जो हमारे पास data होते हैं उनको हमें पहले तो एक order में हम लोगों को जमा लेना होता है एक order में हमें इनको arrange कर लेना होता है जैसे कि या तो आप उसको ascending order में रख दीजे या deascending order में रख दीजे अब median का मतलब क्या होता है हिंदी में हम इसको बोलते है madhika और ये जो word आ रहे हैं center के लिए ही यूज के जा रहे है बिल्कुर center बीच में होता है तो इन सारे जो data है जिनको हमने जमाया है ascending order में तो उसके जो beach का जो मान होता है उसको हम लोग median केते हैं तो वो beach का जो मान है beach का मान जिसके right side में भी समान data हो और number of the data same हो और left side में भी number of the data same हो तो position को ध्यान में रख करके center निकाले जाता है ऐसे ही mod के लिए भी होता है तो यहां हमारे पास जो center है वो दो तरीके से निकाले जाते हैं एक तो mathematically mean के द्वारा और एक निकाला जाता है position के द्वारा तो इनको हम लोग स्टार्ट करते हैं एक एक करके मैं आपको इन सभी के बारे में knowledge देता चला जाओंगा यह आप लोगों को काफी help करेगे चलिए देखते हैं देखिए तो measure of center tendency में मैंने जिसा आपको बता है mathematical average और mathematical average जो है तीन तरीके से निकाला लगा था है सबसे पहले हम लोग आगे बढ़ते हैं मैं आप लोगों को arithmetic mean के बारे में बताने वाला हूँ arithmetic mean है समांतर माद्या कई तरीके से देखा जाता है कई तरीके के formulas हम लोगों ने पढ़े हैं पहले किन formulas कब कहां कैसे यूज करने चाहिए पहले मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ इस arithmetic mean को भी हम लोग जो find करेंगे तो अपने data जो होते हैं उन पर अच्छे से हम लोग गौर करेंगे कि जो हमें दियावा जो data है वो किस पकार का है मतलब ये कि data जो हमें दिये वे हैं क्या उनकी हमें frequency पता है और अगर हम लोगों को हमारा जो data दियावा है अगर वो एक group में हमें अगर दियावा है तो group में हम लोग यहां समानतर मात्य के इस परकार से निकालते हैं तो हम लोग अलग-अलग तरीके से कई तरीक से study करने वाले हैं हम एक direct method और shortcut method दोनों तरीके से study करेंगे काम में लेने के लिए हम लोग और' को चोटा को चोटा बनाते हैं वोलग चोटा करें हम fine करते हैं तो उसका में effzes वाइदा होता है क्या होता werd हम लोग आगे देख तो उस बात को आगे रखते हैं हम लोग यहां पर shortcut method भी सीखते हैं और direct method जो इस लिए पहले हम लोग अर्समेटिक मीन में सबसे पहले हम्लोग लेते हैं यहां पर डारेक्ट मेठीक मेठी अब आप सोचेंगे यह देखिए यहां पर ऐसा जो डारेक्ट मेथड है यहां पर काम में लेने के लिए बिल्कुल सिंपल सी जो स्कूल में ही हम लोग परीबाशा हैं सीख कर आए हम लोग यहां पर काम मिलेंगे तो जैसे मैं आपको बताता है कि अगर हमारे छोटे-बोटे मान हो डाटा हो तो उनके लिए हम लोग जो उसका माध्य निकालने के लिए जो हम लोग वर्किंग करते हैं वही हमारे पड़े हो तो उनको छोटा हम जब करते हैं तो उसके लिए हम लोग शोटकट में लेते हैं और उस विदी में हम लोग एक अजूम्ड मीन की कलपना करते हैं याने की कलपित माद्य लेते हैं इसके बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगा तो सबसे बेले फड़ापट हम लोग आगे बढ़ते हैं डारेक्ट मेधर के लिए बहुकुल सिंपल सा अब हम लोग ने क्या पढ़ा है कि किसी का भी समांत क्या है कि किया वह हमारे पास विदाओट की इसने पता है यार नहीं पता है और भारंबारताओं और ऑप लोग फिर्वेंसी की अच्छे से जानते का मतलब क्या होताई एक बार मैं आपको दوبारा बताओंगा ध्यान दिए फिद्वेंसी जो हें उसको हम लोग हिंदी में ब बारम बारता तो हिंदी बड़ से आप लोगों को तुरन पेचानने में आ जाएगा कि पिग्वेंसी का अर्थ क्या है मीन क्या है देखिए जब कोई संख्या बार बार आती है तो बार बार कितनी बार आ रही है वही उसकी बारम बारता है कोई संख्या कितनी बार आ रही है त 2, 2, 7, 5, 3, 3, 8 तो अगर आप यहां देखोगे तो मेरे पास यहां जो 2 है वो यहां पर 3 बार आया है इसलिए 2 की फिग्वेंसी यहां पर 3 हो गई है यहां पर 3 है जो 3 है मेरे पास 3 बार आया इसलिए 3 की फिग्वेंसी यहां पर 3 हो गई है जबकि यहां पर 5 दो बारा है तो 5 की frequency 2 हो गई 7 और 8 11 बारा है इसलिए उनकी frequency 1 है तो यहां पर हमारे पास जो है हमें यह दियान रखना होता है कि हमारे पर जो data available है क्या उनमें frequency है या नहीं है मतलब वो बार-बार repeat हो रहे है या नहीं हो रहे हैं तो सबसे पेले हम लोग वर्क करने हैं without frequency पर तो मैंने यहाँ पर लिया without frequency without frequency without frequency में हम लोग यहाँ ले सकते हैं मैंने यहाँ बड़ा simple सा एक example लेना चाहूँगा यहाँ पर या हम फ्रावर से formula लिख लेते हैं हमारे पास जो data है वह है x1, x2, x3, right और यह है xn तक तो हमारे पास जो इसका mean होगा mean को हम लोग x-bar से represent करते हैं यहाँ पर समांतर माध्य को तो जो x-bar हमारे पास होगा वो क्या होगा the sum of the data यानि की आकणों का योग वटा आकणों की संध्या राइट अगर आप इनको count करोगे तो 1, 2, 3, 4 और यहाँ पर n है इससे हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं summation summation आप देखी ज़रा हमारे पास data n तक है इसलिए आप लोग यहाँ लिख सकते हैं 1, 2, n, n, x, n, divided by small n यही हमारा जो आप लोग पढ़ा करते थे इस्कुल में वो यही हमारा formula है यह हमारे पास without frequency का जब frequency नहीं हो जब frequency अगर हमारे पास हो तो कैसे find किया जाता है इसका भी मैं आपको सबसे पहले मैंने आपको जैसा आपको बताया था मैं आपको simple simple छोटे छोटे मैं आपको example बताते हैं मैं आगे बढ़ूँगा तो अब आप इसको बिल्कुल इसका simple सा है कि एक example ले ले लेते हैं यह आपको सबको अच्छे से पता है कि अगर मैं माद्धे निकालना है, जैसे मैंने ले लिया 1, 2, 3, 4, 5, अब मुझे इसका माद्धे निकालना है, तो x bar equals to 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5, मैं सबको add कर दूँगा, and divide by, ये data मेरे पास कितनी बार है, 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 मेरे पास data है, ये data की जो संक्या है, मेरे पास 5 है, इसलिए मैं हमारे पास 3 है, आगे बढ़ते हैं, without, frequency के बाद हम लोग लेते हैं, with frequency, frequency जब हमें dv हो, तो हम इसको किस पकार से काम में लेते हैं, देखिए, frequency के वक्त हम इसको किस पकार से काम में लेते हैं, जैसे मेरे पास यहाँ पर, जो मुझे data दिया वा है, वो है मेरे पास, यहाँ है, x1, x2, right, x1, x2, और ये, xn, और इन सबके जो frequency मेरे पास है, वो है मेरे पास, यहाँ x1 जो है, वो f1 बार आता है, और x2 जो है, वो मेरे पास, यहाँ पर f2 बार आता है, यह मेरे इसकी frequency ले ली है, तो सब data की यहाँ पर frequency है, तो इसका जो formula हमारे पास होता है, कि जब हमारे पास frequency के साथ data दियावा होता है, तो उसका mean निकाला जाता है, वो mean इस परकार से होता है, ध्यान दीजिए, कि डाटा को जो आपको मान दियावा है उस मान को उसके संगत फिग्वेंसी से उसके corresponding फिग्वेंसी से multiple करते जाईए और इन सभी को add कर दीजिए तो यहाँ x1 को f1 से multiple करेंगे तो वो बनेगा x1 f1 plus x2 को f2 से multiple करेंगे x2 and f2 plus इस तरह से xn fn divide by right और यहाँ पर यह जितनी भी बार frequency आ रही जितनी भी frequency यहाँ आ रही है इन सभी frequency का sum यानि कि योग जो हो जाएगा f1 plus f2 plus और यहाँ fn यह हमारे पास होता है mean x bar इसको हम लोग और short में इस पकार से लिखते हैं x bar equal to the summation i के value 1 से लेकर के n और यहाँ f i x i right and upon divided by capital N यहाँ यह capital N क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूं हम लोग जनरली पढ़ा करते हैं जो capital N होता है उसको वो होता है बारंबारताओं का योग right the sum of the fi तो यह formula हम लोगों ने पढ़ावा है इस प्रकार से तो आपको मैं यहाँ पर अब यह बात बताने वाला हूं कि यह आपने formula वहाँ पढ़कर करके आप आएं हैं और आपने उसको रारेक्ट याद भी किया वा था अब थोड़ा से ध्यान दीजिए जिखो मैं यही formula आप लोगों को यहाँ पर मैं बताऊंगा कि यह कोई नई चीज नहीं है। मूल परिवाशन याद करी थी जो फंडा मेंटल याद किया था मीन को निकालने का वो ही हम लोगों यहां पर काम में लिया है कैसे काम में लिया है मैं आपको बताता हूं यहां पर देखिए जरा देखिए मैं एक यहाँ पर example ले रहा हूँ मैंने यहाँ पर exile ले लिया है यहाँ मैंने ले लिया 2, 4 6, 8 और 10 और इनकी मैंने frequency यहाँ रख दी है 1, 2, 3, 4 और 5 इसका मतलब क्या है जो मैंने data यहाँ लिया है मैंने इसा लिख दिया तो मैंने आपको बताया था अभी इसका अर्थ क्या है कि जो 2 है वो एक ही बार आ रहा है जबकि 4 है वो हमारे पास यहाँ पर 2 बार आ रहा है 6 है वो हमारे पास यहाँ पर 3 बार आ रहा है और जो यहाँ 8 है वो 4 बार आ है 10 है जो 5 बार आ रहा है यह हमारे पास data है number of data कितने है total अगर आब यहाँ पर देखोगे number of data कितने है कितना यह मान हमारे पास रखे तो देखो दो एक बार आ रहा है चार दो बार आ रहा है तो यह इस प्रकार से होगा 2, 4, 4, 6 जो है वो तीन बार आ रहा है तो हमारे पास यह डाटा किते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसी तरीके से हम लोग काउंट करेंगे तो यह हमारे पास एक बार आ रहा है यह हमारे पास दो बार आ रहा है तो टोटम ला करके 3 और यह छे जो है तीन बार आ रहा है तो 3 और 3 मिल करके 6 6 और 4 मिल करके 10 10 और 5 मिल करके 15 मतलब हमारे पास टोटल यहां पर 15 डेटा रखे वे हैं 15 data रखे वे हैं, तो 15 हमारे पास यहां पर मान रखे वे हैं, अब हम लोगों को इन 15 जो data हैं, इनका में mean निकालना है, तो mean की तो अपने fundamental definition क्या आयत की थी, कि आकड़ों का योग बट्टा, आकड़ों की संख्या, तो आप इसको जब डिवाइड करोगे, तो आप लोग देखे जरा, आप बिलकुल आसानी से देख सकते हूँ, यहां पर, मैं आपको यह बात बता सकता हूँ, यहां पर, यह 2 जो है, एक ही बार आ रहा है, तो मैंने यहां लिख दिया है, 2 प्लस, फिर यह जो 4 है, यह दो बा आ रहा है, तो मैं डाटाओं का योग कर रहा हूँ, अब यह 4 है, वो दो बार आ रहा है, मैंने लिखा 4 प्लस 4, प्लस 6 तीन बार आ रहा है, तो 6 प्लस 6 प्लस 6, प्लस 8 प्लस 8, प्लस 10 प्लस 10, प्लस 10, प्लस 10, डिवाइड बाए, और यह आप लोग देखे, टोटल कितन दाटा थे मैंने आपको बताया था यह टोटम लाकर के 15 थे ऐसे हम लोग निकालेगे अब आप लोग यह देख सकते हो कि यह मान विखुल उसी प्रकार से निकाला जाएगा तो यहां पर देखो यह लिख रहा है 2 प्लस अब यह 4 दो बार आ रहा है इसलिए मैं इसको एसा लि 10 to 10 and divide by 15 right आप यहां ही देखिए जो हमने वर्क किया है उसको देखिए आप लोग यह यह जो हमने वर्किंग करी है जब हम वर्किंग करके यहां पर आएंगे तो यह हमारे पास सोमला याद करवा दिया जाता है आप लोग देख सकते हो यहां पर मैंने भी आपको बताया थ 2, 6 की फिग्वेंसी 3, 8 की फिग्वेंसी 4, 10 की फिग्वेंसी 5 इन सभी के डाटा को इनकी फिग्वेंसी के साथ हम लोगों यहां पर multiple करके एड करके वहां पर हमने पढ़ा था वो बिल्कुल इसी से match कर रहा है and divide by यहां पर हमने लिखा था कि सभी जितने भी फिग्वेंसी है उनको आप लोग यहां पर add कर दीजिए, sum कर दीजिए उनका तो उसका mean यही होता है कि आपके पास total number of data कितने है तो यह हमारे पास total number of data 15 और उससे हमने divide कर दिया तो हमारे पास यह formula बना तो यह कोई नया formula नहीं है यह इसके fundamental से निकल के आया है आकणों का योग बटा आकणों की संख्या जैसा हम लोग देख रहे है तो यह आपको बात अच्छे से समझ में आ चुकी है तो आपको क्या है कि सीधा यहां पर formula हम लोगों को मिल गया है तो हम लोगों को कभी भी यह दिखेगा तो हम लोग क्या करेंगे अपने data को जो है हम लोग दो भागों में divide कर लेंगे कि frequency dv है या नहीं dv है नहीं dv है तो उस तरह से हम लोग इसको लिख लिख लिया करेंगे बाकी बात एक ही है और frequency में dv है तो हम लोगों ने इस तरह सिय and plus 8 into 4 plus 10 into 5 and divide by यहाँ पर इन सभी को add 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 and x bar equals to यह जाएगा 2 plus 8 plus 6 3 18 and plus 32 plus 50 divide by यह 5 4 9 9 3 12 12 यह हमारे पास 15 इन सब को अगर हम add करेंगे तो add करने पर हम लोगों को मिलता है 110 divided by 15 इसको हम लोग इस परकार से भी लिख सकते हैं x bar equal to यह हो गया है 22 5 से cancel कर दीजिए and 3 तो इस परकार से बिलकुल आपको इस तरह का question मिलता है आप उसका मिली इस तरह से निकालेंगे आगे बढ़ते हैं हम लोग और भी और अब हम लोग यहां पर जैसे अभी हमने डारेक्ट मेथर सीखा अब हम लोग सीखेंगे आपर एक shortcut method shortcut method में भी हम लोग विलकुल वही काम यहां पर करेंगे जब frequency दीवी हो जब नहीं दीवी हो shortcut method को मैंने पहले ही बताए हैं हम इसको यूज क्यों लेते हैं हम जब हमारेदा के मान जादा बड़े होते हैं तो उन data के मान उनको छोटा बनाने के लिए उनको उनके मान को कम करने के लिए हम लोग इसका use मिले थे क्यों क्या इसका उप्योग होगे वो हम लोग यहां देखते हैं देखी जरा shortcut method वही हम लोग यहां पर लेंगे without pregnancy देखिए मैं इसको सिधा सबसे पहले मैं आपको एक example के माध्यम से इसको समझाओ कि shortcut method का मैं काम में के सरी नहीं example के माध्यम से अभी मैंने यहां पर कोई data लिया है यहां एक साई और मैंने यह पूरा यहां पर लिखा जैसे मेरे पास है 200, 198, 204 फिर है 199 और यहां पर मैंने ले लिया है 202 यहां पर यहां पर लिया अब आप लोग यहां पर यह देखिए सबसे पहले इसका mean आप समझ लीजिए इसका यूज आप समझ लीजिए कि हम लोग यहां पर जो यह shortcut method है हम इसको काम में क्यों लेते हैं देखिए यहां पर हमारे पास जैसे मैं पता है कि अगर हम इंडिया की population की बात करें या फिर हम लोग जो पूरी इंडिया में किसी disease से जो पीडित हैं जो मरीज हैं जो patient हैं अगर हम उनकी बात करें कि specify एक disease से कितने patient इंडिया में हर साल मरते हैं अगर हम उनकी बात करें तो ऐसे जितने भी हमारे पास जो data हैं इनके अंदर हमारे पास जो मान हैं वो काफी बड़े होते हैं अगर population की बात करें तो वो लाखों में होती है अब लाखों में अगर population होती हैं और अगर हम वाँ पर मीन निकाल रहे हैं और हमारे पास 0.1 की भी अगर mistake होती है तो 0.1 की mistake से भी वहाँ पर हजारों में, लाखों में changes होने को मिलता है तो जब data का मान बड़ा होता है, करोडों में, अरबों में तो वहाँ एक point भी लाखों में एक effect हमें ला करके देता है सही बात है, और दूसी बात यह कि अगर data का मान ज़्यादा बड़ा होगा, और हम लोग calculation कर रहे होंगे तो जहर से बात है कि calculations भी काफी बड़ी-बड़ी हमारे पास होंगी, मतलब काफी complicated type होंगी अगर वहाँ पर कोई गलती हो गई तो इतनी बड़े data में इतनी बड़े complication में उस गलती को, उस error को ढूंड पाना हमारे लिए कठीन होता है तो इसकी सुईधा के लिए हम लोग क्या करते हैं कि हमारे जो मान होते हैं, जो बड़े-बड़े जो assumed mean, हम उसको assume करते हैं हम एक ऐसा, हम एक ऐसा मान वहाँ पर लेते हैं जिससे अपने data को छोटा बनाया जाता है राइट, छोटा बनाया जाता है विकुल सिंपल सा काम है जैसे ही सारे के सारे मेरे मास मान है तो मैं कोई भी ऐसी संख्या लूँगा और उस संख्या को मैं इन में से घटा दूँगा इन में से मैं सब्टेट कर दूँगा तो इस में से मैं सब्टेट कर दूँगा तो यह मान मेरे पास और भी छोटे हो जाएंगे घटाने से यह मान और भी मेरे पास छोटे हो जाएंगे जो भी मैं संख्या यहां पर मैं लूँगा वो संख्या इन डाटा के अलावा भी हो सकती है या इन ही डाटा में से ली जा सकती है अगर मुझे इसको छोटा बनाना है तो जिसे मैं यहां पर जो है मैं इन में से भी ले सकता हूँ मैं इन डाटाओं में से भी अपना कोई न कोई एक मान ले सकता हूँ मैं इसके अंदर से 200 ले सकता हूं और मैं अगर इन सब में से 200 को अगर मैं सब्टेट कर देता हूं घटा देता हूं तो यह मान में पास और छोटा हो जाएंगे तो इससे फाइदा क्या होता है इससे फाइदा यह होता है कि अगर हम हमारे मानों को अगर छोटा कर लेते हैं डाटा को अगर हम छोटा कर लेते हैं उनके मान अगर हम कम कर देते हैं तो आगे बाइचांस अगर हमारे पास कोई गलती होती है है अगर हमारे calculation में तो चोटे डाटाओं में चोटे डाटाओं में जब calculation की जाती है तो उसमें गलती पकड़ने की संभावना भी हमारे पास कम हो जाती है उसके अंदर हम गलतियां जल्दी से डून लेते हैं कि अरे यहां पर गलती हो गई है यहां पर इतना होगा तो calculation भी आसान हो जाती है चोटे डाटाओं से और गलतियों को डूंड पाना भी हमारे लिए आसान हो जाता है तो यहां पर error होने की chances होते हैं वह कम हो जाते हैं तो जैसा मैं पर लेकिन जनरल ही आपको जो डाटा दियावा हो आप उन्नी पर लिया करें तो इससे हमारे पास और स्वीधा होती है और असान स्विधा नहीं होती है nós सबसे पहले कौकुक क्या करना है कि जो क्डाटा मिलेगा जो भी आपके पास जो आक्रे हैं उनको सबसे पहले आप लोग एक क्रम में जमाईगे तो इन्हें हमने यहाँ पर लिखा कि सबसे पहले छोटी संख्या हमने लिख लिए है जैसे 198 तो हमने लिखा 198 फिर उसके बाद है 199 और 199 के बाद है फिर हमारे पास 200 और हमारे पास 200 के बाद है 202 and 204 अब कोई भी हम लोग यहाँ पर अपना assume mean ले सकते हैं हम अब अबना कल्पित मादे ले सकते हैं जो हमें इसमें से घटा करके डाटा को छोटा बनाएगे हम लोग देखो उपर उपर वाला मान 198 भी ले सकते हैं हम लोग नीचे नीचे वाला मान 204 भी ले सकते हैं हम कुछ भी ले सकते हैं पर फिर मेरी बात को ध्यान दीजे हम इसमें भी क्या क्या करेंगे हम जनरली इसमें जो बिलकुल मिड में ही हम उसको लिया करेंगे अब знает यहां पर 12345 है अगर माegencal और होती 206 और इसके मिड में अगर हम देखते तो मिड में लेखते तो हमारे पास 200 भी है और तो आप सोचोगे कि जब हमेरे पास six data है तो फिर हम बीच का मान कौन सान ले तो आप 200 भी ले सकते हो और 202 भी ले सकते हो आप केवल काम क्या कर रहे हैं आपके data को छोटा बनाने का तो आप कुछ भी ले सकते हो इसके इंदर से जिसके लिए calculation आसान हो तो जैसा उमको मैं बता रहा हूं कि आप generally काम क्या करें जो आपको जनरली मिड में जो value मिलती है आप उसको लीया करें तो ठीक तो जैसे भी मैंने यहाँपर अपना जो मान था वो टू-जीरो फ़ॉर था तो मैंने यहाँपर क्या किया कि यह जो 200 है इसको मैंने यहाँपर assumed ले लिया इसको मैंने यहाँ पर A माल लिया तो आप जिसको आप ले रहे हैं हो जिससे आप लोग डाटा छोटा किया जा रहा है उसको हम लोग A लिखा करते हैं और इस A का मतलब होता है अब आप लोग काम क्या करें इसको सब्टेट करते जाएए तो आप लोग देखो 198 है 198 में से आपने यहाँ पर सब्टेट कर दिया 200 राइट फिर यहां 199 है अब आपने 199 में से सब्टेट कर दिया यहाँ पर 200 राइट तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा तो इस तरह से हम लोग काम क्या कर रहे हैं हम लो और इस x i – a का अर्थ यही हुआ कि हम x i में से अपने a को सब्टेट कर रहे हैं और जो भी मान हमें मिल रहा है उसको हम लोगों ने यहां पर di कहा उसको हम लोगों ने यहां पर di कहा इस di का मतलब होता है deviation यानि कि which land right DI आप लोग क्या कर रहे हैं आप लोग वहाँ पर अंतर निकाल रहे हैं आप लोग यहाँ पर इसका difference जो ले रहे हैं वो आप लोग यूचल में ले रहे हैं तो 200 से 200 को आप सब्डेट करके उससे difference ले रहे हैं उससे आप लोग बिचलर निकाल रहे हैं उसे हम लोग deviation की वज़े से हम लोग इसके आने वाले मान को DI लिखते हैं हमने यहाँ पर DI लिखा है DI क्यों लिखा है क्योंकि हम लोग यहाँ पर XI पर जब चलेंगे तो XI का मतलब XI का मतलब इतने हैं आपके पास यहां पर अथार्ट पहले वाला डाटा के लिए हमारे पास D1 मिल जाएगा दूसर वाली डाटा के लिए हमारे पास D2 मिल जाएगा पर D3, D4, D5 इसलिए हमने यहां पर भी D1 लिखा इसमें लेते हैं तो आप लोग आ砂ने से देख सकते हैं मैं यहाँ पर इसको subject कर दूँगा August 198 है 200 subject क्या मुझे यहाँ पर कितना मिल जाएगा यह हो जाएगा माइनस का 2 फिर 199 है यह subject कर देंगे माइनस का 1 200 को subject कर देंगे तो 0 और यहां पर हमारे पास 2 और यहां पर हमारे पास 4 तो अब आप लोग यहां पर यह देखिए कि यदि अगर आप देखते हैं तो देखो हमने जो यहां पर मान लिये हैं जो हमारे आप जो data था हालांकि यह भी काफी चोटा है तो इसके हमें हमें यह shortcut method पढ़ने के आउस Q..! अब हम यहां पर यहीं पर देकर झाइं मान के चलने यह का पज़ए को यह दो अब आपके पास डा्टा बन गया है वो होगी है, minus 2, minus 1, 0, 2, and 4 तो इनको calculate करने की जगह अगर हम इनको calculate करेंगे तो हमारे लिया ज़्यादा आसान होगा और अगर खहीं गलती होगई, तो गलती पकड़ने की भी संभावना हमारे पास कम हो जाएगी गलती भी हम लोग तुरंत पकड़ सकते हैं हमारे पर अगर हम इनको जोड़ना है हमें तो इनको जोडने की अपेक्षा कर हमें इनको अगर जोड़ने, इनको add करें तो इनको add करना जदा आसान है क्योंकि एक plus का होगा, एक minus का होगा, cancel हुआ और अगर मालो सारे plus के होते हैं तो छोटी-छोटी संक्या हमारे पास होती यहाँ पर उनको जोड़ना हमारे जदा आसान होता तो इनकी अपेक्षा इन राटाओं उपर working करना जदा आसान है इसलिए हम लोग यूजमे लेते हैं कल्पित बाद अब आप लोग यहाँ पर ही देखिए कि अब हम लोगों को काम क्या करना है हमारा काम था मीन निकालने का माद्धे निकालने का माद्धे निकालने के लिए हमें किस प्रकार से माद्धे निकालना है वो देखिए तो आप लोग सबसे पहले यह ध्यान रखेगा मैं आपको फिर बता रहा हूँ यहां पर बात तो बहुत गोर से सुनिएगा कि आपके पास original जो data दिये वे थे वो तो यह रहे पर आप इन पर study करने की जगा इनको छोटा करके आप इन पर study कर रहे हैं मतलब आप एक साई की जगह अब आप लोग डी आई पर study कीजिए तो अब हम लोग डी आई पर study करेंगे और यहां से हम लोग अपना mean निकालेंगे कैसे निकालेंगे किस्ता से निकालेंगे यह सब मैं आपको बताने वाला हूँ यहां पर और आप यह देखिए कि मैं आपको यहां पर इस basic fundamentals के अंदर कि starting के ही कुछ जो दो तीन जो फोर्मले होंगे वो starting के दो तीन फोर्मले से ही मैं बाकी के फोर्मले आप लोगों को वहां पर याद करना भी सिखा दूँगा और उनको develop करना भी सिखा दूँगा कि उनको किस तरह से develop किया तो आपको वास्तों में देखा जाए तो इस starting के ही दो तीन फोर्मले याद रखने पड़ेंगे बाकी के सारे अपने आप ready हो जाएंगे और कैसे ready करना है किस सरे से याद रखना है वह मैं आपको तरीका बताऊंगा तो देखे जरा कि सबसे पिले तो आपको यहां पर यह जान लेना चाहिए कि इसका mean क्या होगा इसका formula क्या होगा तो चले हम लोग बढ़ते हैं आगे तो आप लोग ध्यान दीजे जरा आप लो लोग ने जब mean पड़ा था जब सभी पड़कर क्या हैं उसमें आपने देखा था कि without frequency के लिए हम लोग क्या करते हैं आकडो का योग बटना आकडो की संख्या तो हम लोग यहां पर काम क्या करेंगे समीशन एक साई अपोन इसमोलें हमने यही काम किया था हो आप तो आप यहां पर क्या करें यहां से एक साई कमान निकालोगे तो एक साई कमान निकालोगे तो यहां से एक साई कमान निकालोगे तो एक साई कमान निकाल दोगे तो यहां से एक साई कमान निकालोगे तो एक साई कमान निकालोगे तो एक साई कमान निकालोगे तो एक साई कमान नि D I plus A upon n equal to अब आप लोग यहाँ देखें यहाँ पर हम लोग जो है यह I है I की value 1 से लेकरके N है I की value 1 से लेकरके N अब यह submission को separate separate कर दें तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कि 1 upon N and submission I की value 1 से लेकर के N N D I और submission को A के साथ भी कर दें plus 1 upon N and the submission iq value 1 से लेकर के n into a हमने अलग-अलग कर दिया summation अलग-अलग कर दिया तो यहाँ पर n भी हमने अलग-अलग कर दिया यह इसी को represent कर रहा है अब यहाँ पर आगे देखिए आप लो यह हो गया 1 upon n and the summation यहाँ di iq value 1 से लेकर के n n plus यहाँ जो यह a है वो इस submission को दिखे submission पर limit क्या है iq है और यह a जो है वो हमारे पास constant है यह तो एक fixed quantity है तो यह fixed quantity जो है इस submission के बाहर निकल जाएगी क्योंकि submission पर limit iq लगी भी है तो i जहाँ जहाँ आएगा वहाँ उस limit का effect पड़ता है तो यह जो a है वो i से free है a तो हमारे पास constant राशी है तो यह submission के बाहर जाएगी तो यह a जो है submission के बाहर आएगा तो a upon a न आ जाएगा और यहाँ पर हमारे पास जाएगा submission 1 राइट? a बाहर निकलेगा तो अंदर 1 दे जाएगा correct? आप लोग देखिए यहाँ पर हमारे पास यह submission 1 है तो आप यहाँ पर देखिए i के value 1 से लेकर के n है तो यह जो 1 है हमारे पास तो submission 1 का मतलब क्या हुआ? submission 1 का मतलब हुआ कि इस 1 को आपको n बार तक जोड़ना है right? submission a का मतलब क्या हुआ? submission a का मतलब हुआ? आपको a को n बार तक जोड़ना है add करना है तो a अगर हमने बार निकाल लिए है तो यहाँ पर 1 बचा और 1 का मतलब क्या होगा कि हमें यहाँ पर 1 को n बार तक यहाँ पर add करना है n बार तक add करोगे तो आप आप लोग आसानी से देख सकते हो यह n टाइम्स तक अगर हम इसको add करेंगे तो हमारे पास यहां पर n आएगा तो हम लोग आसानी से कह सकते हैं कि यहां यह जो summation 1 है जो 1 से लेकर के n limit के लिए हैं तो यह total n बना वो n उपर वाला n निछ वाले n को cancel कर देगा तो हमारे पास यहां पर जो mean आया है वो mean बन गया है a plus and summation d i i के value 1 से लेकर k n n upon n तो यह इसका formula रहा है तो आपको जब आप लोग अज़ियूंद mean काम में ले रहे हो तो आप लोग इस formula को काम में लें अब यह भी आपको मैं याद करना बता दूगा कि इसको आपको किस तरह से याद रखना है आप सूचे कि आपको इसको याद रखना पड़ है पर लेकिन आप इसको directly use में लेंगे तो पहले तम लोग अपना formula ले ले लेते हैं यहाँ कि mean जो है वो क्या होगा mean x bar equals to a plus summation i k value 1 से लेकर के n di upon small n right तो अगर हम इसका mean निकालेंगे तो आप लोग देख सकते हैं इसका mean क्या होगा इसका mean होगा x bar equals to यहाँ a यह a कितना माना था आपने 200 तो आप यहाँ पर लिख लेंगे 200 तो 200 and plus summation di यह जो di है यह रहा माना आपके पास इस di का submission निन्होंने का है submission का औरत होता है add करना तो यह जितने भी मान है आपके पास इन सबको आप add कर दीजिए अगर मैं इनको add करूंगा तो देखिए इनको add करना कितना आसान हो गया है plus का two minus का two cancel हो गया है four minus one यहाँ पर हमारे पास three आ गया है तो यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा three divided by small n small n का मतलब number of data नमरों data कितने हैं आपके पास one two three four five तो हमारे पास यह five है हम लोग इसको यहाँ पर five लिग देंगे तो हमारे पास जो यह है एक्स बार की जो वेल्यू है वह हो गई है यह हो जाएगा हमारे पास two hundred plus यह हो जाएगा point six zero that if x बार equal to two zero two zero zero point six right तो यह जो हमारे पास जो data आएवे है इन डाटा का mean हमारे पास माध्य हमारे पास होता है two hundred point six यह कोई नया formula नहीं है यह सब जो वर्किंग है वह उसी पर कर रहे है आकणों का योग बटा आकणों के संक्या आप उससे भी निकालोगे इसको तो यही माना आपके पास आएगा अब इसको याद कैसे रखना है मैं इसका याद रखने का आपको तरीका यहां पर पता देत जब data नहीं होता तो frequency कैसे हम लोग उसका mean कैसे लिखते हैं तो हम लोग अच्छा से जानते हैं वो mean हमारे पास होता है x bar equal to summation i के value 1 से लेकर के n और यहां लिखते हैं हम लोग x i upon small n ऐसा ही लिखा करते हैं तो फिर मैंने आपको क्या कहा कि हम assumed mean यहां लेंगे काम में और data को छोटा बनाएंगे डाटा को छोटा बनाने के बाद हमारे पास अब हमारे पास जो deviation होगा वो होका डी आई तो अब हम लोग इस x i को भूल जाएंगे x i पर तो study नहीं करेंगे x i को भूल जाएंगे और उसकी जगह हम अब डी आई पर study करेंगे तो आपको काम यही करना है कि आपका जो formula है उस formula में आप लोग x i को भूल जाओ और उस x i की जगह आप लोग यहां पर लगा दो डी आई क्योंकि हम लोग यहां पर छोटे data पर study करना चाते हैं तो x i हटा और डी आई लगा दो आ जाहेर सी बात है यह सम करोगे तो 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 कि इरफिर्ट आएगा इसका और में निकाल रहे हैं इन डाटा पर हम यहां पर बात कर रहे हैं इन डाटा पर यह बड़े हैं वो छोटे हैं अगर हम directly काम में लेने लगे तो हमेरे पास तो बान अलग आएगा इसे यह अलग डाटा है तो ध्यान दीजिए हम इनको छोटा करके जब इन डाटा पर आते हैं और जब हम लोग मीन निकालते हैं तो ध्यान दीजिए कि हमने यहां पर 200 को काम म में लिया था हम यहांपर आने वाले मान को आने वाले मान को हम लोग जो है अपने ओरीजिनयल मान से मेच करवाना चाहते हैं यऌन और मीन निकालना चाहते करें तो आपको फोम्ला भी तो नंतियाद हो जगया है कैसे याद हुआ है आप पर जो भी डाटा आया है आप उसका डियाई निकाल करके डियाई का कोलम बना लीजिए अब आप लोग मीन निकालना है आपको तो फटाबर रिकॉल कीजिए कि जब फिक्विल से नहीं होती तो फोमला क्या होता है आप लोग पुरत समिशन एकशन एपनेंफाई हटाओ डियाई लगा अब हिसे जो माना आयेगा वो चेंग आयेगा उस चेंग को हटाने के लिए उस डिभरेंट वेलु को हटाने के लिए औरिजर गण। करने के लिए सिफ काम कितना कांता कि यह जो जो पर आपको बताई इसका आपको मैंने यहां पर अज्वीन में का मतलब भी मैंने आपको बताया और उसका फोर्मला डिरेक्ट यातिने का तरीका भी बताया वह कुल इसी तरह के साफ लोग इस टडी करेंगे आगे हम और भी बैसिक नॉलेज लेने वाले हैं हम लोग मोड जोमेट्रिकली मीन और हार्मोनिक मीन इन सपर स्टेड़ी करनी है तो आज के लेक्चर को फिर हम लोग यहीं फिनिश करते हैं थैंकि सो मच धन्यवाद